Nestle, सौ सालों से देश की जिंदगी का हिस्सा।
हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Meena Verma और इस वीडियो में हम पूरी दुनिया की 145 साल पुरानी कंपनी Nestlé की केस स्टडी डिस्कस कर रहे हैं। Nestlé कंपनी का फाउंडेशन किया गया था जब Henry Nestle breast feeding mother के लिए एक हेल्दी और एक इकोनॉमिकल प्रोडक्ट ढूंढ रहे थे। हेनरी Nestlé एक ट्रेन फार्मासिस्ट थे। वे काउ मिल्क, व्हीट फ्लोर और शुगर से एक ऐसा प्रोडक्ट डेवलप कर रहे थे ताकि जो इन्फेंट होते हैं, जिनको उनकी मदर ब्रेस्ट फीड नहीं कर सकती हैं, उनके लिए एक nutrition प्रोडक्ट डेवलप किया जा सके। उनका गोल था कि मैल nutrition की वजह से इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो काफ़ी बढ़ चुकी थी उसको डिक्रीज किया जा सके। और इसी तरह Nestlé कंपनी का फाउंडेशन एक प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोडक्ट को डेवलप करने से हुआ था। इसके अलावा दूसरी तरफ Anglo Swiss condense milk company, जिसका फाउंडेशन 1896 में चार्ल्स और जॉर्ज ने किया था, ये कंपनी भी milk product लाइन पर काम कर रही थी। ये कंपनी भी बेबी प्रोडक्ट, कंडेंस मिल्क और चीज जैसे प्रोडक्ट को डेवलप करके सेल कर रही थी और ये कंपनी Nestlé कंपनी का सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर थी। पर 1905 में ये दोनों कंपनी आपस में मर्ज हो गई। इसके अलावा डेनियल पीटर ने एक कंपनी फॉर्म की। इस कंपनी ने मिल्क और कोका के कॉम्बिनेशन से एक मिल्क चॉकलेट बनाया और ये कंपनी पूरी दुनिया की लीडिंग चॉकलेट मेकर कंपनी बन गई। बाद में ये कंपनी भी Nestlé के साथ मर्ज हो गई। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान पूरी दुनिया में डेयरी प्रोडक्ट और मिल्क के सब्स्टिट्यूट जैसे कि कंडेंस मिल्क और पाउडर्ड मिल्क की डिमांड काफ़ी बढ़ गई थी, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में Nestlé के प्रोडक्ट की डिमांड काफ़ी बढ़ चुकी थी। Nestlé की मार्केट काफ़ी एक्सपैंड हो चुकी थी। और वर्ल्ड वॉर ख़त्म होने के बाद पूरी दुनिया में डेयरी प्रोडक्ट की एक अलग ही मार्केट बन चुकी थी। तो इस तरह से वर्ल्ड वॉर की वजह से धीरे-धीरे Nestlé कंपनी ने पूरी दुनिया में अपने पैर पसारने शुरू कर दिए थे। 1930 में Nestlé कंपनी ने ब्राज़ील की गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट पर, क्योंकि ब्राज़ील में coffee सरप्लस में होता था, इसीलिए ब्राज़ील की गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट पर Nestlé कंपनी ने coffee पर रिसर्च करना शुरू कर दिया। 8 साल की रिसर्च के बाद Nestlé कंपनी ने एक पाउडर्ड coffee बनाया जो सॉल्यूबल था और इस प्रोडक्ट को 1938 में Nestlé कंपनी ने नेस्कैफे नाम के प्रोडक्ट से इंट्रोड्यूस किया। इस प्रोडक्ट के लॉन्च होते ही ये प्रोडक्ट तुरंत ही सक्सेसफुल हो गया। लोग इसे बहुत पसंद करने लग गए और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान अमेरिका की आर्मी में एक ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ड्रिंक बन गया। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद Nestlé कंपनी फूड डाइवर्सिफिकेशन में लग गई थी।
अठारह में स्विस मिलर ज्यूलिस ने मैगी नाम का एक फूड प्रोडक्ट बनाया जिसे ईजिली और क्विकली कुक किया जा सकता था। इसके अलावा इस कंपनी ने पाउडर्ड सूप, फ्लेवर्स और सॉसेस बनाए। ये कंपनी 1947 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद Nestlé कंपनी के साथ मर्ज हो गई। 1974 के बाद Nestlé कंपनी पहली बार फूड सेक्टर के अलावा दूसरे सेक्टर के अंदर डाइवर्सिफिकेशन करना शुरू कर दिया। 1974 में Nestlé कंपनी ने पूरी दुनिया की लीडिंग कॉस्मेटिक ब्रांड लॉरेल का मेजर शेयर एक्वायर कर लिया। इसके अलावा फूड सेक्टर के बाहर Nestlé कंपनी ने दूसरा सबसे बड़ा वेंचर एल्कन लैबोरेटरीज इनकॉर्पोरेशन को एक्वायर किया। तो इस तरह से Nestlé कंपनी एक वाइड रेंज ऑफ एक्टिविटी में लग गई, जिसमें एक चीज कॉमन थी, they all contribute to satisfy the requirement of human body in various way. तो इस तरह से Nestlé कंपनी दूसरे प्रोडक्ट और दूसरे ब्रांड को एक्वायर करने में लग चुकी थी और धीरे-धीरे प्रोडक्ट डाइवर्सिफिकेशन में लग गई और पूरी दुनिया में एक्सपैंड होने लग गई। अब बात करते हैं कि Nestlé कंपनी ने competitive advantage कैसे गेन किया, कैसे ये कंपनी दूसरी बाकी कंपनियों से अलग बन गई और पूरी दुनिया में इतनी फेमस हो गई। Nestlé कंपनी का ऑब्जेक्टिव था कि वो nutrition, हेल्थ और वेलनेस का वर्ल्ड लीडर बनना चाहती थी, जिस पर हर स्टेक होल्डर विश्वास करे।
अच्छाई खाने के जरिए जब जब शेयर की जाती है, दिलों को पास लाती है। इसलिए हम अच्छाई मिलाते हैं हर चीज में। Nestle, good food, good life.
Leader बनने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ट्रस्ट बिल्ड करना, और ये ट्रस्ट आपके बिहेवियर से बिल्ड होता है कि आप किस तरह से बिहेव कर रहे हैं, उस वजह से ये ट्रस्ट फैक्टर बिल्ड होता है। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो Market Leader बनना चाहती है उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि वो कंसिस्टेंटली अपने कस्टमर को जो प्रॉमिस किया है वो डिलीवर कर पाए। और Nestlé कंपनी कंसिस्टेंटली अपने कस्टमर को जो प्रॉमिस करती थी वो डिलीवर करती थी, और इसीलिए Nestlé कंपनी धीरे-धीरे Market Leader बन गई। Nestlé कंपनी ने एक सिंपल फ्रेज इंट्रोड्यूस किया, गुड फूड गुड लाइफ, और जो प्रॉमिस कर रही थी उसको डिलीवर भी कर रही थी। तो इस तरह से Nestlé कंपनी लोगों का ट्रस्ट बिल्ड कर रही थी, कस्टमर का ट्रस्ट बिल्ड कर रही थी अपने ब्रांड की तरफ, और धीरे-धीरे Market Leader बनती जा रही थी। अब आइए समझते हैं कि वो क्या स्ट्रेटजीज थी जिसको फॉलो करके Nestlé कंपनी Market Leader बन गई। तो पहली स्ट्रेटजी थी पीपल, कल्चर, वैल्यू और एटीट्यूड।
दूसरी बिजनेस स्ट्रैटेजी थी अनमैच ज्योग्राफिकल प्रेजेंस। तीसरी बिजनेस स्ट्रैटेजी थी unmatched product and brand portfolio. चौथी बिजनेस स्ट्रैटेजी थी unmatched research and development capability. पांचवी बिजनेस स्ट्रैटेजी थी गुड रिलेशनशिप विद एम्प्लॉय। छठी बिजनेस स्ट्रैटेजी थी फूड इज लोकल। तो आइए समझते हैं कि कैसे Nestlé कंपनी ने इन बिजनेस स्ट्रैटेजी को फॉलो किया और कंपनी ने competitive advantage गेन किया, कंपनी कैसे दूसरी कंपनियों से अलग बन गई और Market Leader बन गई। और किसी भी दूसरी कंपनी के लिए Nestlé को कॉपी करना आसान नहीं है। तो Nestlé कंपनी की पहली बिजनेस स्ट्रैटेजी है पीपल, कल्चर, वैल्यू और एटीट्यूड, जिसकी वजह से कंपनी को competitive advantage मिला और जिसको किसी और कंपनी के लिए कॉपी करना आसान नहीं है। हार्वर्ड के एकेडमिशियन का मानना है कि Nestlé कंपनी का मल्टीकल्चर एटीट्यूड कंपनी की दशकों से सफलता का सबसे बड़ा कारण है। माइकल पॉटर का भी मानना है कि Nestlé कंपनी का मल्टीकल्चर एटीट्यूड कंपनी की वैल्यू चेन में वैल्यू एडिशन करता है, जिसकी वजह से कंपनी को competitive advantage मिलता है। अब ये वैल्यू चेन क्या होती है? वैल्यू चेन एक ऐसी चेन ऑफ एक्टिविटी होती है जिससे प्रोडक्ट पास होता है और हर एक्टिविटी में प्रोडक्ट वैल्यू गेन करता है। वैल्यू चेन एनालिसिस के थ्रू कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अपने ऑर्गेनाइजेशन की हर एक्टिविटी में वैल्यू ऐड करती है और जितनी भी नॉन वैल्यू एडेड एक्टिविटीज होती है उसको रिमूव करने की कोशिश करती है, ताकि ऑर्गेनाइजेशन के जो रिसोर्सेज हैं जो वेस्ट हो रहे हों उसको सेव किया जा सके और प्रोडक्ट की कॉस्ट को रिड्यूस किया जा सके स्ट्रेटेजिकली। तो इसके लिए ऑर्गेनाइजेशन का जो मल्टीकल्चर कॉर्पोरेट एटीट्यूड है वो बहुत ही हेल्प करता था। इसके अलावा Nestlé कंपनी इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन पर भी वर्क कर रही है। मतलब Nestlé कंपनी कम से कम रिसोर्स यूज करके ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट डेवलप करे और अपने प्रोडक्ट में ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू अपने कस्टमर को दे सके। और जितने भी वेस्ट होते हैं, जो भी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वेस्ट होते हैं, Nestlé कंपनी कोशिश करती है कि अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से जो भी वेस्ट हो रहे हैं, जो इन्वायरमेंट को हार्म कर रहे हैं, उस वेस्ट के एमिशन को रिड्यूस कर सके। तो इस तरह से Nestle company corporate social responsibility भी निभा रही है। Nestlé कंपनी अपने रॉ मटेरियल सीधे फार्मर से एक्वायर करती है, जिसकी वजह से Nestlé कंपनी न सिर्फ अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को मेंटेन कर पाती है, बल्कि फार्मर्स को भी एक स्टेडी और एक रेगुलर इनकम दे पाती है।
तो इस तरह से Nestlé कंपनी न सिर्फ अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव करती है, न सिर्फ रिसोर्सेज को सेव करती है, न सिर्फ इन्वायरमेंट को बचाती है, इसके अलावा फार्मर्स की भी मदद करती है। ओके, अब इसके बाद हम डिस्कस करते हैं दूसरा रीजन जो Nestlé कंपनी को competitive advantage देता है, वो है unmatched geographical presence. Nestle company पूरी दुनिया में 130 से भी अधिक देशों में अपने प्रोडक्ट सेल कर रही है। Nestlé कंपनी ग्लोबल फ्रेमवर्क पर काम कर रही है। Nestlé कंपनी का प्रिंसिपल है centralise what you must and decentralise what you can. तो इस तरह से Nestlé कंपनी अपनी जो भी एक्टिविटी जिसको सेंट्रलाइज कर सकती है उसको सेंट्रलाइज कर देती है, और जो भी एक्टिविटीज जिसको डिसेंट्रलाइज किया जा सकता है उसको डिसेंट्रलाइज कर देती है। इसका मतलब Nestlé कंपनी ग्लोबल कंपनी होने का भी एडवांटेज लेती है सेंट्रलाइज एक्टिविटीज को यूज करके, और जितनी भी स्मॉल लोकल बिजनेसेस हैं, जिस जिन कंट्रीज में भी इसका बिजनेस होता है वहाँ पे जितने भी लोकल स्मॉल बिजनेसेस हैं उनका भी एडवांटेज लेती है अपने बिजनेस को डिसेंट्रलाइज करके। Nestlé कंपनी जो इतने सारे देशों में काम कर रही है, जो इतने सारे देशों में अपने प्रोडक्ट सेल कर रही है, इन सारे देशों के स्टेक होल्डर्स और यहाँ के लोगों के लिए लॉन्ग टर्म वैल्यू क्रिएट करने में लगी हुई है। अब Nestlé कंपनी ऐसा क्यों कर रही है? क्योंकि Nestlé कंपनी का मानना है कि जिन कंट्री में Nestlé कंपनी ऑपरेट कर रही है, अगर वो उन कंट्री को हेल्प करेगी उनकी ग्रोथ में, तो साथ में Nestlé कंपनी की भी ग्रोथ अपने आप होगी। और Nestlé कंपनी की यही सोच Nestlé कंपनी को अपने दूसरे कॉम्पिटिटर से competitive advantage देता है। इसके बाद तीसरी बिजनेस स्ट्रैटेजी जो Nestlé कंपनी को competitive advantage देता है वो है unmatched research and development capability. Bar bar innovation करना Nestlé कंपनी का की competitive advantage है। Nestlé कंपनी ऐसे प्रोडक्ट जो न्यूट्रिशियस भी हों और टेस्टी भी हों, ऐसे प्रोडक्ट की डेवलपमेंट में लगी रहती है और इसके लिए Nestlé कंपनी गजब का रिसर्च और डेवलपमेंट करती है। पूरी दुनिया में 50 देशों में 3500 से भी ज़्यादा लोग Nestlé कंपनी के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट में लगे रहते हैं, ताकि Nestlé कंपनी अपने प्रोडक्ट से कस्टमर को न्यूट्रिशियस, हेल्थ और वेलनेस दे सके। इसके बाद नेक्स्ट बिजनेस स्ट्रैटेजी है जो Nestlé कंपनी को competitive advantage देता है, वो है Nestlé कंपनी का अनमैच प्रोडक्ट और ब्रांड पोर्टफोलियो। किसी भी दूसरी कंपनी के कंपैरिजन में Nestlé कंपनी के पास लार्जेस्ट फूड और बेवरेज की रेंज है। इन्फेंट से लेके ओल्ड एज तक हर रेंज के लोग Nestlé के प्रोडक्ट के कंज्यूमर हैं। Nestlé के बहुत सारे ब्रांड Market Leader हैं और गजब की कस्टमर लॉयल्टी क्रिएट करते हैं।
Nestle की ग्रोथ स्ट्रेटेजी के अंदर Nestlé की डिसेंट्रलाइज पॉलिसी आती है, जिसका मतलब है लोकल प्रोडक्ट की प्रोडक्शन के लिए लोकली सोर्स्ड रॉ मटेरियल को यूज़ किया जा सके। तो इस तरह से Nestlé लोकल एरिया के रॉ मटेरियल को यूज़ करके उस कंट्री के लोकल एरिया की इकोनॉमी को ग्रोथ करने में हेल्प करती है। Nestlé कंपनी फार्म या रिटेल आउटलेट पर इन्वेस्टमेंट नहीं करती है, बल्कि Nestlé कंपनी अपने कोर कॉम्पिटेंस, जो रॉ मटेरियल को हाई क्वालिटी प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना है, इसी पर लगी रहती है। तो इस तरह से Nestlé कंपनी हर स्टेक होल्डर का ध्यान रखती है और कंपनी के सप्लायर और कस्टमर के साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बनाने पर विश्वास करती है। तो इस तरह से कंपनी अपने ऑर्गेनाइजेशन को competitive advantage देती है, जो किसी भी दूसरे ऑर्गेनाइजेशन के लिए कॉपी करना आसान नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट बिजनेस स्ट्रैटेजी है एम्प्लॉयज़ के साथ अच्छे रिलेशनशिप बिल्ड करना, जो Nestlé कंपनी को competitive advantage देता है। स्ट्रेटेजिक कॉस्ट मैनेजमेंट के अंदर ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी इंटरनल एम्प्लॉयज़ होते हैं उसको ऑर्गेनाइजेशन का इंटरनल कस्टमर कहा जाता है, जिसके साथ ऑर्गेनाइजेशन को अच्छे रिलेशनशिप बनाने ज़रूरी है। और Nestlé कंपनी अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनके साथ भी अच्छे रिलेशनशिप बनाने पर विश्वास रखती है। Nestlé कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ को ऐसे रिटर्न्स देती है कि इसके एम्प्लॉयज़ मोटिवेट रहें और अपने एम्प्लॉयज़ के लिए ऐसी पॉलिसीज़ बनाती है कि एम्प्लॉयज़ इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ लॉन्ग टर्म एसोसिएट रहें। तो इस तरह से Nestlé कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ के साथ लॉन्ग टर्म अच्छे रिलेशनशिप बनाने में लगी रहती है और इसीलिए अधिकतर एम्प्लॉयज़ Nestlé के साथ लाइफ लॉन्ग काम करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट बिजनेस स्ट्रैटेजी जो Nestlé कंपनी को competitive advantage देता है वो है फूड इज लोकल. Nestle के प्रोडक्ट लगभग पूरी दुनिया के हर कॉर्नर में मिलते हैं, पर Nestlé स्टैंडर्ड फूड टेस्ट पर विश्वास नहीं करता है। स्टैंडर्ड फूड टेस्ट का मतलब है कि हर फूड का एक ही टेस्ट हो और पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं उस टेस्ट को कंज्यूम कर रहे हो, उस प्रोडक्ट को कंज्यूम कर रहे हो। पर Nestlé ऐसा प्रोडक्ट नहीं बनाता है और ऐसी स्ट्रेटजी नहीं फॉलो करता है, क्योंकि पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया की हर लोकेशन में लोगों का कल्चर डिफरेंट है, लोगों की नीड डिफरेंट है, लोगों का टेस्ट और प्रेफरेंस डिफरेंट है, लोगों की हैबिट्स डिफरेंट है। तो इसीलिए लोगों की हैबिट्स को समझकर, लोगों के टेस्ट और प्रेफरेंस को समझकर Nestle company उनके अकॉर्डिंग अपने प्रोडक्ट को मॉडिफाई करती है और अकॉर्डिंगली उस प्रोडक्ट को उस एरिया में सेल करने की कोशिश करती है। तो ये सारी बिजनेस स्ट्रैटेजीज थी जिसकी वजह से Nestlé कंपनी को competitive advantage मिलता है। कंपनी दूसरे कॉम्पिटिटर से अलग बन जाती है और कॉम्पिटिटर के लिए Nestlé कंपनी को कॉपी करना और Nestlé कंपनी के साथ कॉम्पीट करना आसान नहीं रहता है। तो अगर आप लोगों को ये केस स्टडी अच्छी लगी तो ये केस स्टडी आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much.